जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस चैनल JK EXAMS में। हम डेली एक एक टॉपिक लाएंगे आज के बाद, जिससे आपके एग्जाम प्रिपरेशन जो कि आप competitive exams के लिए कर रहे हो बहुत ही ज़्यादा सॉलिडिफाई हो जाए। आज का जो टॉपिक रहेगा, आज पहला टॉपिक है तो वो रहेगा SOVEREIGN GREEN BONDS। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है तो इसके बारे में पूछा जा सकता है competitive exams में, चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो। तो let me make you understand what this scheme is. Sovereign Green Bonds जो है इनकी uh, क्या मतलब uh, पूरी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो SOVEREIGN GREEN BONDS जो है इनको uh, इनके लिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने रिसेंटली एक फ्रेमवर्क तैयार किया है। तो अगर कहा जाए कि ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा इशू किए जा सकते हैं तो इसमें आप मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को ही टिक कर लेना। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है उसकी तरफ से SOVEREIGN GREEN BONDS इशू होते हैं। अब ये Green Bonds क्या होते हैं? जिस तरीके से हम कोई भी और बांड्स देखते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज देखते हैं, उसी तरीके से ये Green Bonds भी एक गवर्नमेंट की तरफ से इशू किए जाने वाले हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, जिसकी वजह से that generate process for investment in environmentally sustainable and climate uh, suitable projects. अगर हमें कोई भी, जैसे कि हमें अभी renewable energy का कोई प्रोजेक्ट इनिशिएट करना है या हमारे भारत में या कोई बैटरीज प्रोड्यूस करनी है, तो वो एनवायरमेंटली सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स है जिससे एनवायरनमेंट को फ़ायदा हो सकता है। उन बांड्स के लिए पैसा अगर जमा करना है तो सरकार उसके लिए, उन प्रोजेक्ट्स के लिए अगर पैसा जमा करना है तो सरकार उसके लिए कुछ बांड्स इशू करती है मार्केट में, जो आप खरीद सकते हो। अगर आप फॉर एग्जाम्पल एक बांड सरकार ने, यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर तरीके से बता दूंगा। फॉर एग्जाम्पल हमारा एक प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट का कास्ट टेन लाख रुपीस है। इस प्रोजेक्ट का कास्ट अगर टेन लाख रुपीस है तो सरकार क्या करेगी, लेकिन ये प्रोजेक्ट होना चाहिए एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, एनवायरमेंटली सस्टेनेबल और क्लाइमेट सूटेबल प्रोजेक्ट। इसमें दो चीज़ें आपको रखनी, याद रखनी है, एनवायरमेंटली सस्टेनेबल और क्लाइमेट सूटेबल प्रोजेक्ट, ये होना चाहिए। अब इसका, इसके लिए सरकार क्या करेगी, ये बॉन्ड्स इशू करेगी, ये कुछ पेपर्स भेजेगी, उन पेपर्स का वैल्यू होगा फॉर एग्जांपल हज़ार रुपये के होंगे, दो हज़ार रुपये के होंगे, तीन हज़ार रुपये के होंगे, पाँच हज़ार रुपये के होंगे। इसी तरीके से कुछ कागज़ के पेजेस भेजेगी सरकार। उससे क्या होगा, लोग पैसा पे करेंगे उस शीट को लेने के लिए, उस कागज़ को लेने के लिए, उनके पास बॉन्ड रहेगा, एश्योरिटी रहेगा, तो इनमें इनको आ, आ, मतलब इंक्रीज भी हो जाता है। जिस तरीके से अगर हम बैंक में पैसे रखते हैं तो उसमें इंटरेस्ट मिल जाता है, इस तरीके से इस पर भी इंटरेस्ट इनको मिल जाता है। तो पाँच परसेंट, दस परसेंट जितना भी मतलब उस तरीके से इन्वेस्टमेंट का मॉडल होगा उस तरीके से उनको उस पर इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो फॉर एग्जांपल मैंने एक बॉन्ड खरीदा हज़ार रुपए का, तो मैंने सरकार को पे किया हज़ार रुपए, सरकार के पास धीरे धीरे करके ये दस लाख रुपए जमा हो जाएंगे और हमारे पास बॉन्ड्स आ जाएंगे। अब इनके काम क्या होता है फर्दर ये समझेंगे। तो यहाँ पर पब्लिक सेक्टर प्रोजेक्ट्स के लिए भी इनको इस्तेमाल में लाया जा सकता है, ये भी आपको याद रखना है। तो एक्सक्लूडिंग आपको यहाँ पर याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसमें कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिनके लिए हम Green Bonds इशू नहीं कर सकते हैं, इवन दो those may be environmentally suitable और क्लाइमेट सूटेबल प्रोजेक्ट्स, लेकिन न्यूक्लियर पावर प्लांट जनरेशन के लिए Green Bonds नहीं हो सकते हैं। लैंड फिल प्रोजेक्ट जो होते हैं उनके लिए भी Green Bonds इशू नहीं किए जा सकते हैं। इसके अलावा अल्कोहल, वेपन और गेमिंग प्रोजेक्ट जितने भी होंगे उनके लिए भी ये इशू नहीं किए जा सकते हैं। पाम ऑयल इंडस्ट्रीज के लिए भी Green Bonds इशू नहीं किए जा सकते हैं। और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जिनकी कैपेसिटी 25 मेगावाट से ज़्यादा है उनमें भी हम Green Bonds इशू नहीं कर सकते हैं। These are very important points as per the competitive exams are consider. तो मैं आपको पूरी तरीके से ये चीज़ें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पर इसके लिए सरकार ने ग्रीन फाइनेंस वर्किंग कमेटी एक बनाई है। ग्रीन फाइनेंस वर्किंग कमेटी क्या है, जिसके चेयरमैन के बारे में आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चेयरमैन उसका कौन हो सकता है, पीएम रखेंगे ऑप्शन में, सीएम रखेंगे या कोई भी चीज फाइनेंस मिनिस्टर रखेंगे। तो लेकिन इसका आपको याद रखना है कि इसका जो ग्रीन फाइनेंस वर्किंग कमेटी जो इसके बारे में एड एंड एडवाइस करती है सरकार को किस तरीके से प्रोजेक्ट्स में Green Bonds बनाने हैं, तो उसका चेयरमैन जो रहता है वो economic adviser of the finance minister या economic adviser of the union of India जिसको कह सकते हो, तो वो आप इस यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो। इकोनॉमिक एडवाइजर होता है यहाँ पर ग्रीन फाइनेंस वर्किंग कमेटी के चेयरमैन, और इसका साल में दो बार आ, मीटिंग करना तय है, साल में इसको दो बार मीटिंग करना है। तो आई होप कि you might have understood this concept very clearly. Thanks for watching this video. Stay tuned for the next video. Goodbye, see you in the next video. Thank you.